आगे बात करते हैं दोस्तों, कल आपको पता है काबुल एयरपोर्ट पे ब्लास्ट हो गया, ठीक है। जो काबुल एयरपोर्ट है उसके ऊपर कल ब्लास्ट हो गया है, है ना। तो उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा आपको करूंगा, थोड़ा सा बताऊंगा काबुल एयरपोर्ट जो वो इंपॉर्टेंट है, वो उसका लेआउट क्या है, क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ, ठीक है। कल अगर हम बात करें तो लगभग लगभग 60 लोग जो हैं वो काबुल इस धमाके के अंदर में, इस पावरफुल एक्सप्लोजन के अंदर में उनकी डेथ हो गई, ठीक है। कहां पर दोस्तों? Outside the Kabul international airport. दो सुसाइड बॉम्बर वाले जो थे और एक गनमैन, उन्होंने जाके क्राउड पे हमला कर दिया, ठीक है। और इसी जो है, और ये बंदे, ये जो क्राउड था ये क्यों इकट्ठा हुआ था? सब जाना चाह रहे थे क्योंकि तालिबान का कंट्रोल हो गया इस देश के ऊपर, तो सब उस देश को छोड़ छोड़ के क्या कर रहे हैं दोस्तों, भाग रहे हैं। तो उसी के लिए बेसिकली उन्हीं पर ये सुसाइड, सुसाइड बॉम्बर्स जो हैं और जो गनमैन हैं, इन्होंने क्या कर दिया, उन पर अटैक कर दिया। अबाउट एयरपोर्ट, इस एयरपोर्ट के बारे में थोड़ा जान लो। इसका नाम तो है काबुल का हामिद कारजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ठीक है, ये इसका नाम है दोस्तों। इसके अंदर दो सेक्शन है, मैं इसमें तस्वीर आपको दिखाना चाहूंगा, ठीक है, इसकी तस्वीर मैं आपको दिखाना चाहूंगा। ये इंटरनेशनल जो एयरपोर्ट है ना, इसकी तस्वीर है। तो ये रनवे है, ठीक है, ये हवाई पट्टी है, ये बीच में देख रहे हो आप, this is हवाई पट्टी, ये रनवे है इस एयरपोर्ट का। अब इसकी दो साइड है, एक तो ये सिविलियन साइड है, ठीक है, और ये दूसरी है जिसको बोलते हैं मिलिट्री साइड। सिविलियन साइड मतलब नॉर्मल, आपको पता है जो एयरक्राफ्ट वगैरह सिविलियन एयरक्राफ्ट है, कैपेसिटी वाले हो जाते हैं। अब अभी ये तालिबान के कब्जे में है, ठीक है, ये वाला हिस्सा तालिबान के कब्जे में है। ये जो मिलिट्री साइड है दोस्तों, ये दूसरे वाली, ये किसके कब्जे में? ये नाटो के कब्जे में अभी भी, नाटो और जो यूएस फोर्स है ना, ठीक है, उसके कब्जे में है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करें, ठीक है, तो ये वाला हिस्सा है, ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से है। अब इसके तीन चार अलग गेट है, एक गेट पे तो तालिबान का कब्जा है, बट जो तीन गेट हैं अभी वो किसके कब्जे में है दोस्तों? अभी भी नाटो और मिलिट्री के कब्जे में है दोस्तों यहाँ पर। और जो बम फटा है वो यहाँ पे फटा है, ठीक है, इस पे दो गेट है, एक तो अब, अब एबेसे गेट और दूसरा एक बम, एक होटल है, तो उसके सामने दो बम फटे हैं जिसमें लगभग 60 लोगों की यहाँ पर जान गई है, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में बताना चाहूंगा आपको। The first of civilian side of the airport which is now under the control of the Taliban flight fighters. मैंने बता दिया ये जो हिस्सा है सिविलियन साइड वाला जो हिस्सा है वो पूरी तरीके से आपका तालिबान फाइटर के कंट्रोल में है, ये वाला हिस्सा तालिबान के कंट्रोल में है, ठीक है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं दूसरा वाला हिस्सा जो है, वहां से, यहां से अब कोई कमर्शियल फ्लाइट उड़ नहीं रही है, क्योंकि जब से ये एयरपोर्ट जो है आपको पता है उसके कब्जे में चला गया, तो अब यहां से कोई कमर्शियल फ्लाइट वगैरह उड़ नहीं रही है, है ना। क्यों? क्योंकि ये किसके अंडर में आ गया दोस्तों? तालिबान। दूसरा हिस्सा जो है मिलिट्री साइड वाला, वो अभी है जहां से इवैक्यूएशन ऑपरेशन जो है ना वो सारा इसी से चल रहा है। ऑल फ्लाइट्स वर कैंसिल जब से अगस्त 16 को जब से तालिबान पे कब्जा हुआ है, किसका दोस्तों? आपका अफगानिस्तान पे कब्जा हुआ है तालिबान का, तब से कोई फ्लाइट वहां से उड़ नहीं रही है। The second section is the technical area which is under the control of United States military and NATO. दूसरा एरिया जो है वो टेक्निकल एरिया जो नाटो के कंट्रोल में आता है। ये सेक्शन काफी बड़ा है और यहीं से सारी इवैक्यूएट फ्लाइट जो है ना वो यहीं से, हमने जो अपने इंडियन डिप्लोमेट्स को निकाला है ना वो हमने यहीं से निकाला है, इसी एयरपोर्ट के सेक्शन से हमने उसको बाहर निकाला है।
जो यूएस मिलिट्री के द्वारा जो कंट्रोल्ड एरिया है ना, इसके बेसिकली तीन गेट है, ठीक है, तीन गेट है दोस्तों, ठीक है, और इस एयरपोर्ट के ऊपर, और वो तीन गेट का नाम है नॉर्थ गेट, ईस्ट गेट और आपका एबे गेट। तो ये जो एबी गेट है ना, इसके ऊपर बम फटा है, इसके ऊपर, और इसके सामने एक होटल है उसके ऊपर बम फटा है, ठीक है। सो इन्हीं में से जो पहला एक्सप्लोजन हुआ है एबी गेट के ऊपर हुआ है। दूसरा, इतनी बुरी हालत है ना, मतलब यहाँ पे जो नाली है ना, जो गटर की लाइन है, क्योंकि यहाँ पे बंद कर रखा है एयरपोर्ट के जो एंट्रेंस है उसको बंद किया हुआ है। अब लोग भागने के प्रयास कर रहे हैं वहाँ से, है ना। अब एंट्रेंस भीड़ इतनी है कि एंट्रेंस में कोई कियोस्क ना हो जाए, इसलिए एंट्रेंस को बंद किया हुआ है। तो लोग एयरपोर्ट के अंदर घुसने के लिए जो नाली है ना गटर की जो अंदर से आ रही, उसमें घुस घुस के अंदर भाग रहे हैं, जान बचा रहे हैं बेचारे अपनी। ऐसी हालत यहाँ पे, ऐसा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस यहाँ बेसिकली हुआ है। सेकंड ब्लास्ट इसी के सामने एक होटल है जिसका नाम है बैरोन होटल, उसके, उसके पास में हुआ है। It is a non descript area with high walls and barbed wires. इस एरिया के ऊपर क्या हुआ है आपका, बड़े बड़े मतलब दीवारें कड़ी गई हैं, दीवारों के ऊपर तार वार खींचे गए हैं ताकि इस एरिया में कोई क्रॉस ना कर सके। एबी गेट जो है it was one of that, हम इसी गेट का इस्तेमाल करके हमने 17 अगस्त को अपने डिप्लोमेट्स जो थे हमने उनको इवैक्यूएट किया था, ठीक है, सारे के सारे लोगों को हमने क्या किया था, वहां से इवैक्यूएट किया था। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहाँ पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहाँ पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है 6 महीने, 1 साल, 2 साल, 3 साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है 1 साल, 2 साल और 3 साल का, ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित 10। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the 10% off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव you guys.